नमस्कार, मैं Brijmohan Suri, motivational speaker, Sai Granth writer, red book expert, स्वागत कर रहा हूं आपका आपके चैनल में। आप जानते हैं कि इस चैनल में प्रतिदिन एक उपाय बताया जाता है। ये उपाय आप कोई भी कर सकता है, यानी आप पर कोई भी दशा है, आप किसी भी राशि के स्वामी हैं, कोई भी व्यक्ति इस उपाय को कर सकता है। जो आज नए हैं वो समझ लें कि आप यह उपाय करने से अपनी लाइफ को बदल सकते हैं। बहुत महत्वपूर्ण बदलाव आपकी जिंदगी में आ सकते हैं। यह उपाय आप सूर्य डूबने से पहले करें तो बहुत अच्छा है। सूर्य डूबने के बाद वाला उपाय यदि होगा तो स्पेशल बताया जाएगा। इसलिए इस उपाय को दिल से कीजिए, क्योंकि यह उपाय आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं और बहुत लोगों की ज़िंदगी बदल भी चुकी है। तो आइए जानते हैं आज का उपाय। जय साई राम। आज हम बात करेंगे 18 अगस्त 2020 के उपाय की। मंगलवार का दिन है और साथ में बताऊंगा कि यदि आप पर बहुत अधिक कर्जा है, धन टिकता नहीं है, आप परेशान रहते हैं, तो क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, इस प्रति भी आज मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आपका कर्जा उतरे। तो अभी हम बात करते हैं आज के उपाय की, यानी मंगलवार के उपाय की। पीले रंग की कोई भी मिठाई ले लें, हलवाई से पीले रंग की मिठाई ले लें, दो लौंग ले लें, छो, दो छोटी इलायची ले लें। इसके साथ किसी गरीब को दान कर दें या मंदिर में चढ़ा दें या जल प्रवाह कर दें। इससे आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। ये लाभ के उपाय होते हैं और ये आपको शक्ति देते हैं, ये आपको आगे ले जाते हैं ज़िंदगी में, जिससे कि आपको पूर्ण रूप से शांति मिलेगी, पूर्ण रूप से आप ज़िंदगी में तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। क्योंकि इस उपाय से आपके मंगल में, यानी मंगल ग्रह में एक तेज़ी आएगी और पूरे सात दिन तक आपको ये पूर्ण रूप से लाभ देगा। यानी सात दिन तक आप आगे बढ़ते रहेंगे और फिर सात दिन बाद फिर मंगल का उपाय हम बता देंगे, आप उसे करेंगे तो आपको लाभ होता रहेगा। इस प्रकार ज़िंदगी तेज़ी से आगे बढ़ती रहती है और व्यक्ति आगे बढ़ता रहता है। ये प्रतिदिन के उपाय अवश्य किया करें, लाभ होता रहेगा। बहुत अधिक कर्जा है, धन टिकता नहीं है, तो क्या उपाय करें कि घर में धन टिकने लगे।
देखिए, यदि आप कर्जाई हैं, यानी आप पर कर्जा है, तो आप क्या करेंगे कि जो कमाई आपके घर में आती है उसका कुछ हिस्सा, चाहे दस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये निकाल कर आप परमात्मा के कोई मूर्ति या फ़ोटो के नीचे रख देंगे। यदि मूर्ति है तो चरणों के नीचे रख देंगे, फ़ोटो है तो फ्रेम के नीचे रख देंगे। और हर महीने ये निकालते जाइए, इसको खर्चना नहीं है, किसी को देना भी नहीं है। जब तक कर्ज उतरता नहीं है आप ये निकालते जाइए। देखिएगा कितनी तेज़ी से धन आपके पास आता है। और फिर आप उसको, यानी जो धन है, निकाल कर किसी धर्म स्थान में दे दीजिएगा या गरीबों में बांट दीजिएगा। बस ध्यान ये रखना है कि पहली बार जितना धन आया था, जितने पैसे निकालेंगे, उसके बाद जितना धन आए उसकी उतनी ही परसेंटेज निकालनी है। जैसे सपोज कीजिए हज़ार रुपये आया और आपने पचास रुपये निकाल लिए तो इसका मतलब पाँच परसेंट निकाला, तो फिर हर बार पाँच परसेंट निकालना है। यदि आपने सौ रुपया निकाला तो इसका मतलब दस परसेंट निकाला, फिर हर बार दस परसेंट निकालना है। ये ध्यान रखना है, परसेंटेज निकाल लीजिएगा कि हम कितने पैसे निकाल रहे हैं, उसी हिसाब से हर बार निकालना है और वो पैसे बाद में गरीबों में आपने दान करने हैं। यहाँ इजाज़त चाहूँगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया इसे लाइक कर दें, क्योंकि लाइक करने से मेरा हौसला बढ़ेगा। और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे लोगों को भी देखना चाहिए तो इसे शेयर कर दें, ताकि शेयर करने से दूसरे लोग भी देखें, उनको भी लाभ मिले। और जब उनको लाभ मिलेगा तो आपको उसका पुण्य प्राप्त होगा। तो यदि आपको कोई सवाल पूछना है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। यदि आपने जन्म पत्री दिखानी है तब भी आप व्हाट्सएप कीजिए। जन्म पत्री देखने की हमारी फ़ीस होती है। आप जानते होंगे कि जन्म पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं, जन्म पत्री में बहुत सारे योग होते हैं। योग से ही हम जानते हैं कि हमारी लाइफ कैसी होगी। कई बार हम ग्रहों के उपाय करते रहते हैं परंतु हमें लाभ प्राप्त नहीं होता है। हम लगातार ग्रहों के उपाय कर रहे हैं, बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स के पास होकर आ चुके हैं, लेकिन लाभ नहीं मिला है। कारण क्या है? कारण ये होता है कि जन्म कुंडली में योग होते हैं। जब योग एक्टिवेट ना हो, कमज़ोर हो, तो ग्रह काम नहीं करते हैं। और जब ग्रह काम नहीं करते हैं तो फिर उनके उपाय कितने भी कीजिए आपको लाभ नहीं, नहीं मिलेगा। कब तक? जब तक कि उस योग को बलि नहीं किया जाता, एक्टिवेट नहीं किया जाता। तो यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कीजिए। सवाल है तब भी व्हाट्सएप कीजिए। व्हाट्सएप का जवाब चार या पाँच दिन में मिलता है। फ़ोन मत कीजिए, फ़ोन यहाँ कोई नहीं उठाता है। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।